हाय गाइस, कैसे हैं आप सब। Welcome back to my channel Mahemma vlogs और आप सबका स्वागत है मेरे चैनल में। I hope आप सब ठीक होंगे। मैं भी ठीक हूँ, बच्चे भी ठीक हैं। और आज हम बनाएंगे किचन में कटहल की सब्ज़ी। कटहल की सब्ज़ी ऐसे तो सर घर में बनाई जाती है, सभी घरों में बनाई जाती है और आ, कुछ लोगों को बहुत पसंद भी होती है और हेल्दी भी होती है। तो लेकिन आज मैं इसको कुछ अलग टाइप से बनाऊंगी जिससे कि आपको जो नॉनवेज नहीं खाते हैं या जो खाते हैं उनको भी बहुत पसंद आने वाला है। तो एक बार आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा और देखिए मैं कैसे बनाती हूँ। इसके लिए आप किचन में मिलते हैं आपसे। अब कटहल बनाने के लिए हमने यहाँ पर सबसे पहले कटहल को काट कर अच्छी तरीके से धो लिया था और धोने के बाद इसको प्रेशर कुकर में डाल दिया उबलने के लिए। और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी लिया है, नमक वगैरह कुछ भी नहीं डाला है, सिर्फ इसमें एक विसल लगानी है। और यहाँ पर हम प्याज काट लेंगे। मैंने यहाँ पर तीन प्याज लिए हैं, इसको रफली चॉप कर लिया है। और यहाँ पे दस से बारह लहसुन की कलियाँ ली हैं, इनको छील लिया है। अदरक का टुकड़ा लिया है एक इंची। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारा कटहल उबल चुका है। हम इसको छान लेंगे और इसको ठंडा होने रख देंगे। जब तक ये ठंडा होता है तब तक हम प्रेशर कुकर में ऑयल डालेंगे। यहाँ पे मैंने मसाला तैयार करने के लिए तीन चम्मच ऑयल लिया है, सरसों का तेल। और यहाँ पर ये प्याज है, लहसुन है और अदरक है इस। और मैंने यहाँ पे खड़े मसाले भी कुछ लिए हैं, जिसमें एक चम्मच जीरा है, तेज़पत्ता है, जावित्री है, दालचीनी का टुकड़ा है, चार पांच लौंग है, काली मिर्च है पाँच छः, और यहाँ पर मैंने एक बड़ी इलायची ली है। ये कुकर में मैंने सारे मसाले और ये सब प्याज, लहसुन, अदरक सब मैंने एक साथ डाल दिया है। इसको हम भून लेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, अब हम इसको ऐसे ही भून लेंगे। बहुत ज़्यादा नहीं भूनना है, बस इसको थोड़ा सा आ, हल्का सा सॉफ्ट होने तक ही भूनना है। बहुत ज़्यादा लाल नहीं करना है, ब्राउन नहीं करना है। ये देखिए, ये हो गया है। देखिए इस तरह से बस करना है। अब इसमें मैंने हल्दी ली है एक चम्मच और एक चम्मच मिर्ची पाउडर। मिर्ची पाउडर अपने स्वाद के अनुसार कर सकते हैं, कम या ज़्यादा। और ये इसमें मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है। अब मैंने इस मस, प्याज के मसाले में ही इसको सब डाल दिया है और अब थोड़ा सा भूनने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया है मैंने। अब इसको भी तीन सीटी लगाने तक पका लेंगे। अब हमारा इधर कटहल जो उबलने रखा था, उबल के रखा था ठंडा होने, अब वो ठंडा हो चुका है। अब हम इसमें कढ़ाई में थोड़ा सा एक चम्मच तेल डालकर इसको हम भून लेंगे।
देखिए ये थोड़ा सा रेड होने तक हमने भून लिया इसको। देखिए मैं इसको पास से दिखा रही हूँ इस तरह से, बहुत ज़्यादा। अब इसमें मैंने थोड़ा सा नमक भी डाल दिया है और नमक मैंने फ्रेंड्स इस मसाले में भी डाला था। अब ये मसाला तैयार हो गया। अब मैंने इसको ब्लेंडर से ब्लेंड कर लिया, ये देखिए। अब इस मसाले में हम ये सारी जो कटहल हमने भून के रखा था इसको डाल देंगे। और ये फ्रेंड मेरे घर में बच्चे कटहल इतना पसंद नहीं करते, एक बेटा पसंद नहीं करता एक्चुअली, तो उसके लिए फिर मैंने इसमें आलू डाल दिए। तो जो कटहल नहीं खाते हैं वो आलू खा लेंगे, और आप नहीं आलू डालना चाहे तो ना डालिए। तो मैंने बच्चों के हिसाब से एक्चुअली बनाया है, तो उनके हिसाब उनका भी ध्यान रखना पड़ता है। अब ये मैंने यहाँ पे मीट मसाला डाला है एक चम्मच। अब इसको फिर से हम पानी डालकर, पानी आप ग्रेवी जैसे थे चावल के साथ खानी है या रोटी के साथ खानी है, उसका पतला और वो कर सकते हैं। अब देखिए बन के तैयार हो गया एक सीटी लगाने के बाद। और आइए आप भी खा लीजिए।
तो गाइज़ मेरी रेसिपी कैसी लगी है आप सबको, एक बार इसको ट्राई ज़रूर कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट करके बताइएगा कि आपको कैसी लगी। और प्लीज़ आप सबसे रिक्वेस्ट है कि आप मेरी वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए, मुझे सपोर्ट कीजिए। और मिलती मैं आपसे नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय बाय, अपना ख्याल रखिएगा। Thank you for watching.